पुलिस अदिच्छक कार्याले पर प्रेस वारता के दौरान पुलिस अदिच्छक मेंपुरी कमलेस बीक्षित ने बताया कि कई समय से यह लूट करने वाला गिरोज सक्रिय था और अपने आपको क्राइम ब्रांच का बता कर लोगों से धनोगाई वालूट पाट करने का काम क किया करते थे जिसकी सूचना थाना कोतवाली पुलिस को दी गई तो थाना पुलिस ने ततपरता दिखाते हुए फरजी क्राइम ब्रांच टेम की तलास शुरू कर दी जिसकी कारवाई के चलेते थाना कोतवाली पुलिस ने क्राइम ब्रांच बता कर लूट पाट करने वाले ग्रोहों के दो सदश्य अमिस सर्मा, पुत्र शी निवास, ठरकजीत नगर, पंकजयादा, पुत्र उमेश, चंद निवासी, ब्योती, खुर्द थाना कोतवाली को ग्रफतार कर जेल भेजा है ग्रोहों के सदश्य अपने आपको क्राइम ब्रांच पुलिस बता कर रहागीरों से लूट पार्ट किया करते थे और जनपत में कई ऐसी घटनाओं को अंजाम दे चुके हैं, जिसके बाद मुख्विर की सूचना पर पुलिस ने घेरावंदी कर क्राइम ब्रांच पुलिस बताने बाले दो शदश्यों को ग्रफतार किया है पूरे मामले की जनकारी देते हुए पुलिस सदीच चक्वैन पूरी ने और क्या कुछ कहा आईए सुनते हैं इस डिपोर्ट में अज यह दो अभ्यूक्त गिरफतार हुए हैं एक अमित शर्मा दूसरा पंकज यादो इनके बारे में काफी दिनों से जानकारी मिल लाई थी कि जगह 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 जन्पद में कई जगह इनके द्वारा अपने को क्राइम ब्रांच का बता करके और डूट पार्ट की घटन और नूटी नूटा गिया दस जार रुपया बरामद में हुआ अभी इन से पूस्ता जोर किया जा रहा है जिससे कि कहां कहां घटना कैसे किया है ये पुरी जानकारी हो सके है कोई अबराद भी आगें से पहले भी है देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर